अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है वो खैरियत से होंगे। तो मेरा नाम जो है वो फैज़ुर रहमान है और आप ये लेक्चर meenglishcenter पे देख रहे हैं। तो आज पढ़ेंगे चैप्टर 20 जो कि क्लास टेंथ की बुक का आखिरी चैप्टर है। तो इससे पहले के जितने भी चैप्टर्स हैं, टॉपिक्स हैं, एमसीक्यूज़ हैं, न्यूमेरिकल्स हैं, क्वेश्चन आंसर्स हैं, तमाम के तमाम मैं आपको करा चुका हूँ। ठीक है, इस चैप्टर में सबसे पहला टॉपिक है Natural Radioactivity. तो देखिए, नेचुरल से आपको पता है, नेचुरल का जहां भी वर्ड आ जाता है उसका मतलब ये होता है कि वो काम जो कुदरती तौर पर होता है, खुद ब खुद होता है। फॉर एग्जाम्पल, सूरज का निकलना, ये एक नेचुरल प्रोसेस है। सूरज जो है वो खुद निकलता है अपने वक्त पर और खुद गुरूब हो जाता है। ठीक है, तो इसी तरह से जो आपके पास एलिमेंट्स होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर 82 से ज़्यादा हो, वो खुद जो है वो टूट जाते हैं। तो जब वो टूटते हैं तो उसमें कुछ रेडिएशन निकलती है, तो उन रेडिएशन को निकलने को कहते हैं Radioactivity. सबसे पहले तो ये चीज़ देख लेते हैं कि किस साइंटिस्ट ने जो है वो ये Radioactivity का फिनोमिना डिस्कवर किया था। तो इस फिनोमिना को डिस्कवर करने वाले थे, इंशाल्लाह ये टॉपिक आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने जो है वो काफ़ी मेहनत से इस टॉपिक को प्रिपेयर किया है आप लोगों को समझाने से पहले। समझ लीजिए कि 2-3 घंटे मैंने इस टॉपिक को दिए हैं कि किस तरह से मुझे आपको समझाना है और क्या-क्या लिखवाना है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं आप जो भी मैं लिखवा रहा हूं बोर्ड पे, ये पूरा बोर्ड अभी जो है फिल हो जाएगा। आपने एक-एक चीज़ लिख लेनी है अपने पास। तो मैं खुद लिखूंगा तो आपको वीडियो बार-बार रोकनी नहीं पड़ेगी। जो मैं की पॉइंट बताऊंगा वो तो आप रुक के लिख लीजिएगा वीडियो पॉज करके, लेकिन मैं जो लिखवाऊंगा वो मेरे साथ-साथ लिखते रहो। कॉपी निकाल लो, लिखते रहो। आपने देखा होगा मैं हमेशा कहता हूं कि खुद से नोट्स बनाएं, बेशक बुक से पढ़ें लेकिन खुद के भी नोट्स होने चाहिए। तो हेनरी बेकुरल ने जो है वो इस प्रोसेस को डिस्कवर किया था। ठीक है, Henri Becquerel, B E B E C Q U R A L, ठीक है, Q E R A L, Henri Becquerel. तो हेनरी बेकुरल साहब वो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इस प्रोसेस को डिस्कवर किया था। अब Radioactivity में होता क्या है? Radioactivity में सिंपल जो चीज होती है ना वो होती है एक एटम टूटता है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि Radioactivity में क्या होता है, Radioactivity में एटम टूटने से मुराद यहां पर मेरा एटम का दो हिस्सा होना ये नहीं है। एटम टूटने से मुराद उसका न्यूक्लियस टूटता है। ठीक है, एटम का न्यूक्लियस टूटता है। मैं फिर बनाता हूं, देखो मैंने बोला एटम टूटता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि एटम दो हिस्सों में हो जाता है। जैसे कि आपके पास एक एग है, ठीक है, एग है, आप एग लेकर आते हो तो वो ऐसे दो हिस्सों में टूट जाता है ना, ऐसे दो हिस्सों में टूट जाता है।
चलो एक कोई छमछम लेकर आए हो आप, ये एग तो नहीं लग रहा, कोई मिठाई लग रही है, ठीक है, आप छमछम लेकर आए हो, वो ऐसे दो हिस्सों में टूट जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, यहाँ पर ये नहीं होता। आपके पास क्या होता है, आपके पास ये आपके पास एक न्यूक्लियस होता है, इसमें प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होते हैं। देखिए मैं ए बी सी डी से समझा रहा हूँ, इंशाल्लाह बात समझ में आ जाएगी, ठीक है, मतलब जो इसकी ए बी सी डी है ना वो समझा रहा हूँ। तो ये न्यूक्लियस टूट जाता है, ये न्यूक्लियस टूट जाता है। Radioactivity में क्या होता है, Radioactivity में न्यूक्लियस टूटता है। अब आपको पता है जब भी कोई चीज़ टूटती है तो उसमें से कुछ ज़र्रात निकलते हैं, कुछ एनर्जी निकलती है, है ना, ऐसा होता है ना। फॉर एग्जाम्पल एक आपके पास है अंडा, जब एक अंडा टूटता है तो उस अंडे के अंदर से एग यॉक निकलता है और एग वाइट निकलता है, मतलब उसकी जर्दी निकलती है और अंडा निकलता है ना आपके पास। तो इसी तरह से न्यूक्लियस जो कि बहुत एनर्जी से अपने आप को बांध के रखा हुआ होता है, जब वो टूटेगा तो उसमें से कुछ नहीं निकलेगा, बेशक उसमें से निकलेगा। तो एटम मतलब जब ये न्यूक्लियस टूटता है तो इसमें से क्या निकलता है आपके पास, ये मैं एटम बना रहा हूं हाइड्रोजन का, लेकिन याद रखना सिर्फ वो ही एटम का न्यूक्लियस टूटता है जिसके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन 82 या 82 से ज्यादा हो। क्यों, अभी समझा दूंगा, ठीक है। तो वही न्यूक्लियस टूटेगा, the those nucleus will break, टूट जाएगा जिसके पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन यानी एटॉमिक नंबर, यहां मैं लिखता हूं atomic, atomic number, atomic number is G R E A T R, greater than, uh, 82 और इक्वल टू 82, इक्वल टू 82। यानी जो भी एक्स एलिमेंट है आपके पास वो जब ही टूटेगा जब उसके पास एटॉमिक नंबर जो कि यहां पर होता है आपके पास Z, वो या तो 82 हो या 82 से ज्यादा हो। ये वाला जो साइन है वो इसलिए लगा है कि 82 हो, और ग्रेटर देन का साइन इसलिए लगाया है कि 82 से ज्यादा हो, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, Z या तो 82 हो या तो 82 से ज्यादा हो जब भी टूटेगा। यहां लिख लीजिए और करके, ताकि और जगह आ जाए मेरे पास, मुझे आपको पूरा बोर्ड जो है वो फिल कराना है, ठीक है। तो कोई भी न्यूक्लियस कब ब्रेक होगा, जब या तो 82 हो या 82 से ज्यादा हो। समझ में आ गई बात। अब आपसे कोई पूछ ले, यहां तो 10-15 एमसीक्यूज आपके ऐसे ही सॉल्व हो गए। आपसे कोई पूछ ले कि हाइड्रोजन का, अ, न्यूक्लियस, हाइड्रोजन के एटम का न्यूक्लियस क्या नेचुरली टूट सकता है, डीके हो सकता है? क्या जवाब होगा आपका? नहीं। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन के पास तो 82 से 82 या 82 से कम ही हमारे पास हाइड्रोजन का जो, अ, प्रोटॉन होते हैं वो तो 82 होते ही नहीं है, तो वो खुद ब खुद टूट ही नहीं सकता। एक और बार रिपीट करता हूँ क्योंकि थोड़ा फ्लो मेरा ब्रेक हो गया था ना। तो अगर आपसे कोई पूछ ले, चलो हाइड्रोजन को छोड़ दो, आ, कार्बन का, कॉपर को ले लो, सही है, आ, कार्बन को ले लो।
ठीक है, कि कार्बन है आपके पास, सी है आपके पास, कार्बन है, वो नेचुरली रेडियो एक्टिव है या नहीं, या वो नेचुरली डीके हो सकता है या नहीं हो सकता, उसका न्यूक्लियस टूट सकता है या नहीं टूट सकता, नहीं टूट सकता। क्यों? क्योंकि उसके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन 82 ही नहीं होते, उससे बहुत कम है, 6 नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं हमारे पास कार्बन में ना, हमने पढ़ा है, ठीक है। और उस जिस वही एटम टूटेगा या वही एलिमेंट का एटम का न्यूक्लियस टूटेगा जिसके पास जो है नंबर ऑफ प्रोटॉन या एटॉमिक नंबर 82 हो या 82 से ज़्यादा हो। तो अब आपके दिमाग में आता होगा कौन सा ऐसा हमारे पास जो है वो, अ, एलिमेंट है जिसका न्यूक्लियस टूट सकता है। अच्छा, याद रखना कि लिख लो बात कि न्यूक्लियर जो है, मतलब जो न्यूक्लियस है उसके अंदर जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है वो न्यूक्लियर फोर्स से मिलकर बैंड हुए हुए होते हैं, मतलब वो बाइंडिंग फोर्स उसके दरमियान जो है वो न्यूक्लियर फोर्स होती है। हमारे पास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के दरमियान कौन सी फोर्स होती है? न्यूक्लियर फोर्स, जो कि इसको जोड़े रखती है, ठीक है। तो यहां लिख रहा हूं मैं neutron and proton, proton T O N, proton, uh, bind, इसको बाइंड किया हुआ होता है किसने? Bind by N U C L E A R, nuclear force, nuclear force ने एफ ओ आर सी, ठीक है, न्यूक्लियर फोर्स ने जो है वो आपके पास, आ, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बाइंड किया हुआ होता है। जो बाइंडिंग फोर्स होती है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के दरमियान वो न्यूक्लियर फोर्स होती है। ये बात मैंने सिर्फ इसीलिए लिखवाई है कि अभी इस तरह का एक क्वेश्चन आपके पास आने वाला है, ठीक है। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के दरमियान कौन सी फोर्स होती है? न्यूक्लियर फोर्स होती है। याद रखिएगा, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के दरमियान यानी न्यूक्लियस किस फोर्स से मिलकर बंधा रहता है? न्यू-, न्यूक्लियर फोर्स की वजह से, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर हमें यह बात तो समझ में आ गई कि कैसे ये न्यूक्लियर आपस में, कैसे ये न्यूक्लियस बनता है और कैसे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन आपस में बंधे रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको एक पेज दूसरे पेज पे चिपकाना है तो आप किससे चिपकाते हो? ग्लू से, गम से। एक आपको जो है वो फोर्स चाहिए होती है जो उन दोनों को चिपका के रखे। आप ऐसे ही एक पेज को दूसरे पेज पे लाके रख दो। फॉर एग्जाम्पल, मेरा हाथ है, इसको यहाँ रख लेते हैं, मेरा हाथ है, ये खुद ब खुद नहीं चिपक सकता, अभी मैं हटाऊंगा हट जाएगा। लेकिन अगर मैं इसके दरमियान एक फोर्स डेवलप कर दूं, यानी कोई ऐसा मटेरियल अपने दोनों हाथों पे लगा दूं जो मेरे हाथों को चिपका दे, तो एक फोर्स डेवलप हो जाएगी जो दोनों हाथों को चिपकाए रखेगी, है ना। तो इसी तरह से ये प्रोटॉन है, ये न्यूट्रॉन है, ये दोनों आपस में मिले हुए हैं न्यूक्लियस के अंदर, कैसे? न्यूक्लियर फोर्स की, न्यूक्लियर फोर्स की मदद से, ठीक है। अच्छा, अब आपको ये बात तो समझ में आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। मैं पॉइंट्स लिखता रहता हूं, आगे बढ़ता रहता हूं। अब ये जो हमारे पास न्यूक्लियस है ये टूट जाता है। कैसे टूटता है ये मैंने यहां बता दिया कि अगर 82 से ज्यादा नंबर ऑफ प्रोटॉन हो। अब आपके पास है यूरेनियम, नाइन्टी टू। अब मेरा आपसे सवाल है टू थ्री फाइव, ठीक है, नाइन्टी टू और टू थ्री फाइव हमने जो है वो इसका वो लिख दिया, क्या कहते हैं, आ, ये इसके हो गए नंबर ऑफ प्रोटॉन, ये इसके हो गए नंबर ऑफ, आ, ये हो गए इसके number of proton, atomic number ninety two और एटॉमिक मास यानी plus number of proton, number of neutron two three five. अब सिर्फ नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने होंगे वो हम निकालना सीख चुके हैं, वन फोर थ्री, ठीक है, वन फोर थ्री होंगे। अच्छा, अब मेरा यहां पर आपसे एक सवाल कि क्या ये यूरेनियम इसका न्यूक्लियस ब्रेक हो सकता है या नहीं? बहुत अच्छे, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया, इसका न्यूक्लियस ब्रेक हो सकता है। क्यों? क्योंकि भाई नंबर ऑफ, अ, प्रोटॉन जो है वो ग्रेटर है एटी टू से। तो मैंने बता दिया जब भी नंबर ऑफ प्रोटॉन एटी टू से ग्रेटर होंगे, आंख बंद करके बोल देना इसका न्यूक्लियस, न्यूक्लियस ब्रेक हो सकता है और इसमें Natural Radioactivity हो सकती है। Natural Radioactivity क्या है? न्यूक्लियस का ब्रेक होना। मैं कभी न्यूक्लियर बोल रहा हूं, कभी न्यूक्लियस बोल रहा हूं, तो न्यूक्लियस को जो है वो दिमाग में रखना। अब ये मेरे पास एक यूरेनियम का वो है एटम। अब देखो यूरेनियम के एटम में लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, लेकिन फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब यूरेनियम का एटम मैं पूरा बोर्ड पे ड्रॉ नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे। आपने ये पढ़ रखा है जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं उतने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर नाइंटी टू, नाइंटी टू जो है वो प्रोटॉन है यूरेनियम के पास, तो नाइंटी टू ही इलेक्ट्रॉन भी होंगे। तो नाइंटी टू इलेक्ट्रॉन ड्रॉ करना पॉसिबल नहीं है मेरे लिए, तो इसलिए मैं सिर्फ शुरू के शेल में, एक फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन बनाकर आपको बता रहा हूं कि ये यूरेनियम का एटम है, ठीक है। तो ये आपने बड़ा याद रखना है। मैं जो भी करूंगा बताऊंगा, फिर आगे बढ़ूंगा, बगैर बताए आपको आगे नहीं बढ़ूंगा, ठीक है। ये मेरा आपसे वादा है। चलो तो थोड़ा सा मैं अभी रेस्ट लेता हूं। अच्छा, अब आ जाते हैं। अब क्या होगा, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। न्यूक्लियस टूटता क्यों है? भाई न्यूक्लियस इसलिए टूटता है कि नंबर ऑफ प्रोटॉन बहुत ज्यादा हो जाते हैं। इतने ज्यादा नंबर ऑफ प्रोटॉन नहीं अपने आप को बांधे रख सकते एक साथ, उनके दरमियान इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बहुत ज्यादा हो जाती है। सिंपल सी बात है, आप अपने स्कूल में पढ़ते हैं, मैक्सिमम कितने बच्चे आ सकते हैं आपके स्कूल में? चलो आपका नाम लिखता हूं मैं बासित, आप देख रहे हैं वीडियो तो आपका नाम लिखता हूं, ये बासित है। बासित के क्लास में मैक्सिमम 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 बच्चे अगर मैं खड़े भी कर दूं, एक बच्चे खड़े कर दूं मैं, मतलब बच्चे कुर्सियों पे बैठे हुए अच्छी बात है, लेकिन मैं उन्हें खड़े भी कर दूं ना, तो ज्यादा से ज्यादा सौ बच्चे आ सकते हैं एक क्लास में। अब आप बोलेंगे सर ये पॉसिबल ही नहीं है।
कैसे? आपकी आवाज़ ही सुनाई नहीं देगी सौ बच्चों को, ये तो इतने सारे हो जाएंगे बच्चे, तो यूं जो आपको मतलब ऊंचा ऊंचा होके देख रहे होंगे। तो बिल्कुल सही, आपके दिमाग में ये बात है, ये पॉसिबल ही नहीं है कि सौ बच्चे एक साथ क्लास में ले आऊं। तो फिर आपके दिमाग में ये बात क्यों नहीं आ रही कि ये कैसे पॉसिबल है कि ये बानवे न्यूट्रॉन इसके अंदर, बानवे प्रोटॉन इसके अंदर स्टेबल रह सकते हैं? जब सौ बच्चे क्लास में नहीं आ सकते, अगर उस क्लास की कैपेसिटी नहीं है सौ बच्चों के लिए, तो फिर अगर बानवे नंबर फिर कैसे जा सकते हैं नंबर ऑफ प्रोटॉन? तो यही वजह है कि अनस्टेबिलिटी बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, एक क्लास में सिर्फ जगह थी बच्चों की पचास की, बासित का जो स्कूल था उसमें सिर्फ चालीस बच्चे आ सकते थे उस क्लास में आराम से, ये तो अब मिनिमम नंबर है, मतलब मैक्सिमम नंबर है। लेकिन मैंने सौ बच्चों को एडमिशन दे दिया उसकी क्लास में, तो अब बच्चे तो एक दूसरे को धक्का देने लग जाएंगे कि भाई जाओ भाई, दूर जाओ, दूर जाओ, दूर जाओ, ताकि हमें सुकून मिले, हमें जो है वो आराम मिले। कहते हैं ना कि अगर किसी के करीब आपको जाना है, मतलब किसी के पास आपको रहना है, तो उससे दूर रहना सीखें। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, ये आपका दोस्त है, ये अब मैं बात समझाने के लिए कह रहा हूं ताकि समझ में आ जाएगी। आप इससे इतना दूर खड़े हुए हैं, बहुत अच्छी बात है, सही है, दोस्ती बनी हुई है, लेकिन अब आप इसके इतना करीब आके खड़े हो जाएं कि उसको सांस लेने में भी मुश्किल होने लग जाए, ठीक है, बहुत करीब आके खड़े हुए हैं आप उसके, तो वो क्या करेगा, आपको दूर करेगा, भाई दूर जाओ, इतना करीब क्यों खड़े हुए हो। फॉर एग्जाम्पल, मैं बोर्ड से यहां दूर खड़ा हुआ हूं, अच्छा लग रहा हूं, अब मैं बोर्ड में घुस जाऊं तो मैं खुद भी बहुत जो है वो फ्रस्ट्रेट होता रहूंगा, भाई कितना करीब क्यों खड़ा हो गया बोर्ड के, थोड़ा दूर हो जाता हूं। तो इसीलिए अगर आपको किसी के करीब रहना है तो उससे दूर रहना सीखें। इसी तरह से ये होता है कि प्रोटॉन एक दूसरे के इतने करीब आ जाते हैं कि वो अब अपने आप को एक जगह पे बंद बांध के नहीं रख सकते। वो बोलते हैं भाई आधे तुम कहीं और जाओ, आधे कहीं और जाओ, मतलब आधे से मुराद कुछ कहीं और चले जाओ, कुछ कहीं और चले जाओ, ठीक है, कुछ तो बाहर जाओ। अब इस सिचुएशन में क्या होता है, जब प्रोटॉन बयासी से ज्यादा हो जाते हैं या बयासी, बयासी हो जाते हैं या बयासी से ज्यादा हो जाते हैं, हमारे पास जो है वो न्यूक्लियस टूटता है, ठीक है। अब न्यूक्लियस कैसे टूटता है ये हमें समझ में आ गया कि प्रोटॉन की तादाद ज्यादा हो जाती है, ठीक है, सिंपल। अब जब ये टूटेगा, यहां लिखता हूं मैं point five, when new when nucleus, C L E U S, when when nucleus break, जब ये टूटेगा, या ब्रेक्स लिखता हूं, टूटता है, तो इसमें से तीन चीजें निकलती हैं। जब न्यूक्लियस ब्रेक होता है, ये ब्रेक्स लिखती है, जब न्यूक्लियस ब्रेक होता है तो इसमें से तीन चीजें निकलती हैं। एक चीज निकलती है अल्फा, इसको ऐसे लिखते हैं आप, A L P H A, alpha particle. आपको ये लिखने की जरूरत नहीं है, ये सब मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है। पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल्स निकल गए आपके पास। अब मैं ये अल्फा बीटा गामा क्या है ये भी अभी डिटेल में समझा रहा हूं, ठीक है। ये मैं इसके पार्ट्स बना रहा हूं फाइव वाले के। अच्छा, अल्फा पार्टिकल्स निकल गए हमारे पास, फिर निकला मेरे पास बीटा, बीटा पार्टिकल निकला मेरे पास, पार्टिकल, बीटा पार्टिकल्स निकले। फिर निकली मेरे पास गामा रेडिएशन। गामा को मैं पार्टिकल क्यों नहीं लिख रहा हूं अभी बता दूंगा, ये गामा रेस, ठीक है। ये तीन चीजें हमारे पास निकली जब कोई न्यूक्लियस ब्रेक हुआ। समझ में आ गई बात? जब कोई न्यूक्लियस ब्रेक हुआ ये तीन चीजें हमारे पास निकली। अब अल्फा पार्टिकल क्या है? अल्फा पार्टिकल हमारे पास एक हीलियम पार्टिकल होता है। इस हीलियम पार्टिकल में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज बनाया जाता है प्लस टू का। अब हीलियम क्या होता है आपके पास, सॉरी पास पाँच बोल रहा हूँ, ठीक है, तो इधर ही लिख देता हूँ ताकि वो जगह सेफ हो जाए, इधर ही लिख देता हूँ। आपके पास निकला हीलियम पार्टिकल, हीलियम, ठीक है। हीलियम को हम जो है वो, आ, यहाँ पर टू आई से डिनोट करते हैं। हमारे पास क्या निकला? हमारे पास निकला हीलियम पार्टिकल। अब हीलियम पार्टिकल कैसे निकला मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो हीलियम, आ, पार्टिकल नहीं बोलेंगे, हीलियम न्यूक्लियाई निकला हमारे पास, ठीक है, N U C L E I nuclei, ठीक है, हीलियम न्यूक्लियाई। अब हीलियम न्यूक्लियाई के पास दो प्रोटॉन होंगे, चार हमारे पास इसका एटॉमिक मास आ रहा होगा। अब एटॉमिक मास इसका फोर क्यों आएगा? क्योंकि इसके पास प्रोटॉन तो टू है और न्यूट्रॉन जो है वो इसके पास वो भी दो है, तो दो प्लस दो चार आपके पास आ गया। अब इसके ऊपर जो चार्ज होता है ना हीलियम न्यूक्लियाई पे, वो प्लस टू ई होता है, ठीक है, प्लस टू ई होता है। अब प्लस टू ई क्यों होता है? क्योंकि इस हीलियम न्यूक्लियाई को हीलियम का एटम बनाने के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स की हमारे पास कमी होती है, तो इसीलिए इसको प्लस टू ई लिखा जाता है। आपको पता है जब इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होती है, मतलब कमी होती है, तो वो प्लस में शो होता है। जब इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो जाते हैं तो वो नेगेटिव में शो किए जाते हैं। तो यहां पर इसका जो चार्ज होता है हीलियम न्यूक्लियाई का, हीलियम एटम नहीं बोल रहा हूं, न्यूक्लियाई बोल रहा हूं, तो हीलियम न्यूक्लियाई पे दो एटम्स की कमी, दो इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है इसे हीलियम एटम बनाने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया। ये अल्फा पार्टिकल्स, आप प्रोटॉन भी बोल सकते हो इसे कि ये प्रोटॉन्स होते हैं, ठीक है, लेकिन प्रोटॉन का लफ्ज इसमें इस्तेमाल नहीं होता तो इसलिए मैंने भी इस्तेमाल नहीं किया। अब बीटा पार्टिकल्स क्या होते हैं? पॉजिट्रॉन। अब पॉजिट्रॉन नहीं लिखता हूं मैं, पॉजिट्रॉन लिखता हूं लेकिन थोड़ा सा आगे लिखता हूं, पहले इलेक्ट्रॉन लिख देता हूं। तो बीटा पार्टिकल्स बेसिकली आपके पास होते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, या फिर ये आपके पास होते हैं, या फिर ये आपके पास होते हैं पॉजिट्रॉन्स, पॉजिट्रॉन्स। अब पॉजिट्रॉन्स जो है ना वो डॉटर पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन का, मतलब ये ज-, जितना चार्ज इलेक्ट्रॉन पे होता है उतना ही चार्ज पॉजिट्रॉन पे भी होता है, लेकिन बस ये पॉजिट्रॉन जो है वो आपके पास पॉजिटिव चार्ज रखता है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज रखता है, ये पॉजिटिव चार्ज रखता है, तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज, ये पॉजिटिव चार्ज रखता है। अच्छा, अल्फा रेस क्या होती हैं, ठीक है, ये इससे लिंक करो वो उससे लिंक करिएगा। अल्फा रेस आपके पास बेसिकली होती हैं रेडिएशन, हाई रेडिएशन, ठीक है, हाई एनर्जी रेडिएशन होती है आपके पास अल्फा रे। रेडिएशन यानी फोटोन्स, फोटोज नहीं लिख रहा हूं, फोटोन्स लिख रहा हूं, ठीक है, फोटोन्स। अब फोटोन्स का कॉन्सेप्ट आपने नहीं पढ़ा है, फोटोन्स जो है वो एनर्जी पार्टिकल, एनर्जी पैकेट्स होते हैं, ठीक है, फोटोन्स या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। अब ईएम आप पढ़ चुके हैं बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से, ईएम वेव्स, ठीक है। तो अल्फा रेज आपके पास पार्टिकल्स नहीं होते, ये या तो एनर्जी होती है, जैसे कि हीट एनर्जी होती है ना, उस तरह की एनर्जी होती है, और अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन होती है, ये बहुत ज़्यादा एनर्जी वाली रेडिएशंस होती हैं। तो इसीलिए जहां पर न्यूक्लियर रिएक्शंस हो रहे होते हैं वहां पर लोगों को नहीं जाने दिया जाता, क्योंकि वहां पर ये एनर्जीज मौजूद होती हैं जो कि मास भी नहीं रखती हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड में डिफ्लेक्ट या रिफ्लेक्ट भी नहीं होती हैं, बस चीज़ से पास हो जाती हैं और 100 मीटर तक ये चीज़ों से पास हो सकती हैं। आपने देखा होगा क्यों कहा जाता है कि यहाँ पर न्यूक्लियर हमला हुआ है, यहाँ से दूर रहें, क्यों? क्योंकि वहां पर ये अल्फा रेडिएशन, बीटा इलेक्ट्रॉन्स और अल्फा पार्टिकल्स मौजूद होते हैं जो कि हमारे जिस्म के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चीज़ें हैं। तो ये वहां पर, ये भाई साहब लोग वहां पर मौजूद होते हैं, तो हम लोग वहां नहीं जा सकते हैं, क्योंकि ये हमारे जिस्म से आर पार हो जाते हैं और हमारे जिस्म को नुकसान पहुंचा सकते हैं, उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो इसीलिए जब भी ये न्यूक्लियर चैप्टर जो है ना पढ़ाते वक्त मेरे दिल में खुद भी एक वो है, डर तो नहीं कहूँगा, एक खुद एक जज्बा है। क्यों क्यों जज्बा है? क्योंकि ये, ये न्यूक्लियर एनर्जी जो है ना बड़े ही काम की चीज़ होती है और बड़ी ही ख़तरनाक चीज़ होती है। एनर्जी वो जो काम और ख़तरनाक दोनों हो, ये वो एनर्जी है आपके पास। तो ये आपको समझ में आ गई बात कि क्या क्या यहाँ पर होता है। अब थोड़ा सा नेचर समझ लेते हैं, क्योंकि आपको ना इसमें कहा गया है कि नेचर भी समझें। चलो मैं थोड़ा सा बुक भी पढ़ देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा ना ये भी हो जाए कि आपने बुक भी कुछ पढ़ ली है, फिर आप बाद में खुद भी करें तो इंशाल्लाह खुद कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं जो मुझे यहाँ पर डेफिनेशन लिख के दी हुई है ना वही पढ़ देता हूँ। If an isotopes undergoes radioactive decay is called radio isotopes और रेडियो एक्टिव एलिमेंट। तो देखो भाई, जैसे कि हमारे पास ये पार्टिकल्स, ये एटम, ये एलिमेंट रेडियो एक्टिव हो सकते हैं, इसी तरह आइसोटोप्स भी रेडियो एक्टिव हो सकते हैं। और आपने आइसोटोप्स पढ़ रखा है जिसमें सिर्फ न्यूट्रॉन की तादाद अलग हो। अब यहाँ पर एक बात लिखी हुई है, the emission of alpha beta and gamma radiation with the release of energy is known as radioactive. तो आपको पता है कि जब ये न्यूक्लियस टूटेगा तो उस पर इमिशन होगी। इमिशन बेसिकली एनर्जी से, एनर्जी की इमिशन होगी, एनर्जी निकलेगी। अच्छा अब देखो, आपको बात समझ में आ गई, अल्फा पार्टिकल का मास होता है, हम्म, ये 5 है ना 6, अल्फा पार्टिकल्स, इसको ऐसे नहीं बनाता हूं, अच्छा सिंबल इस्तेमाल करूंगा अल्फा और बीटा का हर जगह, alpha and beta party particles consist of mass. तो अब आपके बात दिमाग में बात रहेगी मासेस, या मास कर लेते हैं, चलिए मास। तो देखो याद रखिएगा, alpha particle beta particles consist of mass, इन दोनों के पास मास होता है, ठीक है। अब ये हीलियम न्यूक्लियस है, आपको तो पता है ना, जो न्यूक्लियस होता है उसके पास मास होता है, और वो मास क्या है, 1.6 मल्टीप्लाई 10 की पावर 27 केजी, ठीक है। अच्छा, ये बीटा पार्टिकल इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन का मास आपको पता है 9.11 मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस थर्टी वन के जी, लिख लीजिएगा ये दोनों, ठीक है। अच्छा मास, ठीक है। लेकिन ये जो गामा रेडिएशन होती है ना, ये गामा, इसे ये साइन गामा का है, मैंने लिखा नहीं है लेकिन लिख लेना, गामा बोलते हैं इसे। ये जो गामा रेडिएशन होती है ना, गामा रेस, ये जो है वो इसके पास मास नहीं होता, नो मास, ठीक है। अब आपको पता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हमारे पास कोई मास नहीं होता, ये ईएमएफ वेव होती है जो फील्ड होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड। तो गामा रे के पास कोई मास नहीं होता, पीछे से भी लिंक करेंगे तो आपको ये बात पता चलेगी, ठीक है। अच्छा, अब आगे आ जाते हैं, थोड़ा सा मूव आगे बढ़ते हैं, थोड़ी सी ब्राइटनेस कम करता हूँ ताकि आप लोगों के लिए अच्छा विजिबल हो, ठीक है। अब आ जाते हैं, तो यहाँ पर मैं अब क्या बताना चाह रहा था आपको, यहाँ पर यह बताना चाह रहा था कि आप यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट बनाता हूं। यहां पर आपके पास रेडिएशन रखी हुई है, ठीक है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट रखा हुआ है। देखो रेडियो एक्टिव एलिमेंट का मतलब वो एलिमेंट जो न्यूक्लियस जिसका टूट सकता है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट का मतलब क्या है, लिख लो, the radioactive element mean those atom those nucleus can be break, या जिसका न्यूक्लियस ब्रेक हो सकता है या किया जा सकता है, ठीक है। तो यहां पर आपके पास एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट रखा हुआ है, आपने ऊपर क्या किया, फील्ड लगा दी, फील्ड, फील्ड कौन सी, इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की पोलैरिटी यही है ना, ताकि मैं बुक के मुताबिक बना देता हूं ताकि अच्छा हो जाए। तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपने अप्लाई कर दी ऊपर, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड। अब देखो ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल, किसी बैटरी के जरिए से आप ये क्रिएट कर सकते हो। अब ठीक है, उस पर हम जाते हैं। ये जो बीच में मौजूद है ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। ये कौन सा एलिमेंट है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को पढ़ाने की वजह से ना मुझे भी बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है, ठीक है, और काफ़ी मेरे लिए भी बेहतरी हो जाती है। तो ये एलिमेंट है रेडियो एक्टिव एलिमेंट। तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, इसमें से निकलेंगी रेडिएशंस। अब मैं आपसे पूछता हूं बगैर बताए, ठीक है, आप लोगों की नॉलेज के लिए। अच्छा, थोड़ा सा मैं ऐसा बनाता हूं कि ये तीनों लाइंस ना आपस में डिस्टिंग्विश की जा सकें, ठीक है। एक इसको इधर चले जाओ भाई साहब, आप इधर चले जाओ भाई साहब, आप इधर चले जाओ भाई साहब। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि meenglishcenter के स्टूडेंट्स मुझे क्या बताएंगे कि कौन सी वाली लाइन जो है वो बीटा पार्टिकल को बता रही है, बुक देखे बगैर, अगर है तो भी नहीं दिखेगा, ठीक है, ये हमारा टेस्ट है।
तो बीटा पार्टिकल्स पे कौन सा चार्ज होता है, मैंने अभी बताया आपको, ठीक है। बीटा पार्टिकल पे कौन सा चार्ज होता है, यहां लिख लीजिए, बीटा पार्टिकल पर होता है, बीटा पार्टिकल, अ, एट है, beta particle have negative charge, C H A R G E charge, ठीक है। तो नेगेटिव टर्मिनल के पास और पॉजिटिव टर्मिनल के पास क्या चीज गई होगी, बीटा पार्टिकल्स, शाबाश। अच्छा, अब अल्फा पार्टिकल के पास कौन सा चार्ज, सॉरी ये मैंने गलती देखें कितनी बड़ी करी है, हैव लिख दिया है इसको। अल्फा पार्टिकल हैज, वैसे ये चीज़ें इग्नोर नहीं होती हैं, मतलब ग्रा-, ग्रामर को इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता साइंस में, लेकिन फिर भी इस तरह की गलती तो बहुत बड़ी गलती होगी, ये तो बहुत सिली मिस्टेक हो जाएगी। तो अल्फा पार्टिकल, अल्फा मैंने सिर्फ अल्फा लिखा है, ठीक है, तो अल्फा पार्टिकल पूरा पड़ेगा, alpha particle has positive charge, तो भाई बिल्कुल सही है, इधर चला गया। अच्छा, तो गामा पार्टिकल, गामा, अ, रेस, ये भी आ रहे, ये भी आ रहे, गामा बेहतर बनाते हैं, gamma rays has no charge. देखिए मुझे खुद भी फील आ रहा है अंदर से कि आप लोगों को बात समझ आ रही होगी, क्योंकि जो मैं इतना सब कुछ लिखवा रहा हूँ ना आपके जहन में ये बैठ रहा है, क्योंकि जब मैं लिखता हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है मैंने आपको समझा दिया, लेकिन जब मैं सिर्फ बोलता हूँ ना तो मुझे ऐसा नहीं लगता मैंने आपको समझाया। क्योंकि जब मैं भी पढ़ता हूँ ना अपनी क्लास में, मैं जो टीचर से पढ़ता हूँ मैं तो उनको बहुत दुआ देता हूँ कि मैं उनसे बहुत अच्छा सीख पाता हूँ, लेकिन कैसे सीखता हूँ, लिखता हूँ, जो भी वो बोलते हैं ना वो लिख लेता हूँ फ़ौरन से, वो याद कर लेता हूँ फ़ौरन से, याद नहीं कर पाता तो लिख तो लेता हूँ हंड्रेड परसेंट फ़ौरन से। तो जब मैं लिख लेता हूँ ना, बाद में जब टेस्ट होता है या कुछ टाइम बाद में उस चीज़ को दोबारा गो थ्रू करता हूँ, दोबारा रिवीजन करता हूँ, तो यूं चुटकियों में वो चीज़ मुझे याद हो जाती है और मेरे दिमाग में बैठ जाती है। फिर बार बार देखता हूँ तो फिर वो हमेशा के लिए याद हो जाती है। तो आप भी लिख लेना, ठीक है, बस मैंने ये बताना था। तो जब गामा रे के पास कोई चार्ज ही नहीं है तो ना ही वो पॉजिटिव के पास जाएगा ना ही वो नेगेटिव के पास जाएगा, वो बोलेगा भाई मैं तो जा रहा हूं ऊपर की तरफ सीधा। तो यही काम यहां पर होता है कि जब रेडियो एक्टिव एलिमेंट डीके होता है, डीके मतलब उसका न्यूक्लियस ब्रेक होना, ठीक है, और कुछ नहीं होता। तो जब रेडियो एक्टिव एलिमेंट डीके होता है तो पॉजिटिव की तरफ चला जाता है बीटा, नेगेटिव की तरफ चला जाता है अल्फा, क्योंकि बीटा के पास होता है नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव पॉजिटिव को आपस में अट्रैक्ट करता है और पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो ये काम वहां पर डन हो जाता है हमारा। हाँ, तो ये आपको समझ में आ गया। तो बस इतना ही था इसमें, अभी नहीं, अभी मेरे पास हैगा। तो नेचर ऑफ रेडियो एक्टिव इमिशन में मैंने आपको यही चीजें समझानी थी जो मैंने यहां लिख दी। देखो यही बात लिखी हुई है, alpha deflect toward a negatively charge while the plate is positively charge. Alpha के पास, अल्फा कहां गया, नेगेटिवली चार्ज की तरफ, क्योंकि उसके पास पॉजिटिव चार्ज मौजूद था।
Beta deflect toward a positive charge, beta जो है वो पॉजिटिव चार्ज के पास गया, यानी पॉजिटिव प्लेट के पास गया, दैट इज नेगेटिवली चार्ज, क्योंकि वो खुद नेगेटिवली चार्ज था, ठीक है। कहते हैं ना बुरे लोग हमेशा बुरों के पास जाते हैं, तो ये वो, वो वाली चीज है। Much lighter than alpha particles. अच्छा, अब आ जाते हैं पेनिट्रेट, पेनिट्रेशन पावर पर आ जाते हैं, जगह बची नहीं है। हाँ, तो पेनिट्रेशन पावर के पास तरफ बढ़ते हैं। मैंने ये सब पूरा लेक्चर एक समराइज कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। अच्छा, relative ionization effect of radioactive emission, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन इससे पहले ये समझ लेते हैं। आ, देखो, मैंने बोला था ना आपके कि ये जो हीलियम होता है इसके पास टू ई लिखा जाता है। प्लस टू ई लिखने का मतलब ये है कि दो इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, ये बेचारा गरीब है, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, ठीक है, तो इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। अच्छा, अब ये समझ लीजिए कि जो हमारे पास, आ, हमारे पास जो अल्फा पार्टिकल्स होते हैं इसका मास सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। तो यहां मैं 11 पॉइंट बना देता हूं, अल्फा पार्टिकल्स, पार्टिकल्स लिख दिया तो आप हैव लिखूंगा, alpha particles have G R E A T E R greater mass than beta particles, ठीक है भाई। Alpha particle has greater mass than beta particles. एक चीज इसमें गलत हो गई, थोड़ा सा ना वो नीचे चला गया, अच्छा नहीं लग रहा। ये ग्रुप में भी भेजूंगा ना तस्वीर खींच के इसकी, तो इसलिए हाँ, ग्रुप का नहीं बताया ना, ग्रुप में ऐड हो जाना, ग्रुप की फीस सालाना 1500 है, ठीक है, बस इतना बता रहा हूँ। नोट्स तमाम सब्जेक्ट के बन गए, चाहिए हो तो कांटेक्ट कर लीजिएगा व्हाट्सएप पे, 500 फीस है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। अच्छा, तो वो तो मैंने लिख दिया था कि अच्छा गामा रे, गामा रे हैज, अच्छा अब यहाँ भी हैव लिखना पड़ेगा, gamma rays have no mass, ठीक है, इसके पास कोई मास नहीं क्योंकि ये रेडिएशन है, रेडिएशन के पास मास नहीं होता, ठीक है। अब हीट आपको जो मिलती है उसके पास कोई मास नहीं होता, वो सिर्फ एक रेडिएशन आप तक आती है, ठीक है। अच्छा, तो ये हमारा यहाँ पर ये हो गया। अच्छा, सबसे ज्यादा जो हाई एनर्जी वाली चीज है वो अल्फा है, ठीक है, सॉरी सबसे ज्यादा जो हाई एनर्जी है ना वो हमारे पास, अ, अल्फा पार्टिकल्स के पास ही होगी, लेकिन उसकी पेनिट्रेशन पावर बहुत कम है। क्यों? क्योंकि उसके पास मास ज्यादा है ना। फॉर एग्जाम्पल एक छोटी सी चीज आप दीवार पे मारते हो तो वो ज्यादा आपके पास आ जाती है, उसी के मुकाबले में एक बड़ी चीज दीवार पे फेंकते हैं तो वो क-, कम आपके पास आती है। तो इसी तरह से जो अल्फा पार्टिकल्स होते हैं ना, इसके पास एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, लेकिन इसकी पेनिट्रेशन पावर बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि इसका मास बहुत ज्यादा है, तो ज्यादा ये चीज के आर पार नहीं जा पाती, ठीक है, बहुत ही कम इसकी पेनिट्रेशन पावर जो है वो रहती है आपकी, ठीक है, ये आप याद रखिएगा, ये आप नहीं भूलिएगा। अच्छा, इसी तरह से जो बीटा पार्टिकल्स हैं आपके पास, जो बीटा पार्टिकल्स है ना, उसकी जो एनर्जी है ये थोड़ी कम होती है अल्फा पार्टिकल से, लेकिन ये ज़्यादा पेनिट्रेट कर जाती है। क्यों? क्योंकि इसके पास जो है मास कम होता है। अच्छा, सबसे ज़्यादा जो पेनिट्रेट करती है ना, सबसे ज़्यादा जो पेनिट्रेट कर सकती है वो कर सकती है अल्फा रेस, ठीक है, हंड्रेड्स ऑफ मीटर तक पेनिट्रेट कर जाती है, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, इसमें यह बात लिखी हुई थी, पेनिट्रेशन पावर यहाँ लिखी हुई थी इसकी, हाँ चलो अपने पास से लिख देते हैं, आ, इसको लिख लीजिएगा कि penetration power of gamma ray is hundred, ठीक है, हंड्रेड मीटर्स। तो ये इसलिए क्योंकि देखें ये बहुत ज़्यादा जो है वो आगे तक पेनिट्रेट करती है, इसकी पेनिट्रेशन पावर जो है वो बहुत अच्छी रहती है, ठीक है। अच्छा, अब बाकी मैं आपको क्या समझाना चाह रहा था, बाकी मैं आपको ये बताना चाह रहा था आयनाइजेशन, रिलेटिव आयनी, आयन, relative ionizing effect of radioactive emission. तो बाकी जो लेक्चर है ना वो नमाज के बाद कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट अब आगे कंटिन्यू करते हैं। अब आपके पास टॉपिक है इसी में आखिरी, क्योंकि मैंने पेनिट्रेशन आपको समझा दी है, फिर उसे पढ़ दूंगा दोबारा। अब ये टॉपिक है कि आयनाइजेशन क्या होता है, आयंस क्या होते हैं। देखो भाई, ये आपके पास एक एटम मैं ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पर ये मैं एक हाइड्रोजन का एटम ड्रॉ करता हूँ। तो जब, चलो हीलियम ही ड्रॉ कर देता हूँ, ये हीलियम है आपके पास। तो जब इस हीलियम से, ये हीलियम, ये आपके पास एच ई था ना हीलियम, ये एच ई था आपके पास हीलियम। तो जब इस हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन कम हो जाएगा ना, तो इसके ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, वन पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, ऐसे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जब इस हीलियम में, जब इस हीलियम में अगर एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा आ जाएगा, वैसे पहले शेल में ऐसा पॉसिबल नहीं है कि दो इलेक्ट्रॉन से ज्यादा आ जाए, ये सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव वन चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो आयंस का मतलब क्या होता है कि या तो इलेक्ट्रॉन चला जाए या तो इलेक्ट्रॉन आ जाए, तो वो जो चीज होती है वो आयंस बन जाती है। अगर इसके पास जितने एटम होने चाहिए, जितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए उतने ही इलेक्ट्रॉन हैं, तो ये आयंस नहीं है, ठीक है। तो आयंस क्या है, या तो एटम में से इलेक्ट्रॉन चला जाए या तो एटम में इलेक्ट्रॉन इजाफी आ जाए, ये आयंस हो जाता है आपके पास, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ आयंस आर चार्ज एटम और चार्ज न्यूक्लियस, तो ये आखिरी चीज लिख लो, इसको मिटा देता हूँ, ठीक है। चौदह मैं इसी को कोट करता हूँ, ions are, ions are C H A R G D, charge atom, atoms और चार्ज मॉलिक्यूल। देखो मॉलिक्यूल के साथ भी ये आप हिसाब किताब कर सकते हो, मॉलिक्यूल को भी आयंस बना सकते हो। तो अगर आपके दिमाग में ये सवाल था मॉलिक्यूल के साथ ऐसा कर सकते हैं नहीं, तो बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। उसके अंदर से भी एटम को निकाल सकते हैं या उसमें ला सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका 14 पॉइंट हो गया कि आयंस आर चार्ज एटम और चार्ज आयंस। तो अब आयंस बनाने के लिए क्या करते हो आप, याद रखना सिंपल, कि अल्फा पार्टिकल को एटम पे स्ट्राइक कराते हो या बीटा पार्टिकल को एटम पे स्ट्राइक करा देते हो। कि ये एटम है, यहां पर आपने अल्फा पार्टिकल लाके स्ट्राइक करा दी या बीटा पार्टिकल आपने लाके स्ट्राइक करा दिया, ठीक है, अल्फा या बीटा, तो वो इलेक्ट्रॉन जो है वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है। आ, गैस को आयनाइज कराने के लिए जो है वो आपके पास गामा रेज ज़्यादातर इस्तेमाल हो रही होती हैं, ठीक है। तो the ionization power of gamma ray is even less than that of beta particles. The ionization of alpha particle in a gas is given in figure, ठीक है। तो इसको ये यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट अब हमारा क्या रह गया है, अब हमारा बस आखिरी हिस्सा रह गया है इसमें relative penetrating abilities of radioactive emissions. तो वो मैंने आपको अभी बता दिया था कि सबसे ज़्यादा जो पेनिट्रेट करने की सलाहियत है ना वो हमारे पास गामा रे के पास है। देखो यहाँ पर अगर मेरे पास एक वो रखी हुई है, दो वो रखी हुई है प्लेट्स, ठीक है, मैं बस एज एग्जाम्पल दे रहा हूँ, और यहाँ पर है आपके पास beta radiation, alpha radiation, gamma radiation. तो बीटा रेडिएशन इसमें आके रुक जाएगी, ठीक है, अल्फा रेडिएशन इसमें आके रुक जाएगी, गामा रेडिएशन इधर से बाहर आ जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ, और होता भी ऐसा ही है कि बीटा रे की जो पेनिट्रेशन पावर है वो बहुत कम, अल्फा रेज की जो पेनिट्रेशन पावर है वो सबसे कम है, फिर बीटा रे के पास पेनिट्रेशन पावर उससे ज्यादा है, सबसे ज्यादा पेनिट्रेशन पावर अल्फा रेज के पास, गामा रेज के पास है। तब ऐसा क्यों होता है, अल्फा रेज के पास पेनिट्रेशन पावर सबसे कम क्यों है? क्योंकि इसके पास मास सबसे ज्यादा है ना, इसलिए इसके पास पेनिट्रेशन पावर कम है, क्योंकि ये चीजों में जाके फंस जाता है। और बीटा रे के पास भी मास है लेकिन अल्फा से कम है, तो इसीलिए वो थोड़ा आगे तो निकल जाता है। लेकिन अच्छा यहाँ पर ना उल्टा बना दिया मैंने, ये यहाँ पर आ गया, ये यहाँ पर आ गया, ये थोड़ा सा ना उल्टा बन गया मुझसे, इसको आप सीधा कर लो कि अल्फा रे आपके पास यहाँ आके रुक गई, बीटा रे आपके पास दूसरी शीट पे जाके रुकी, और गामा रे तीसरी शीट से भी बाहर निकल गई जाकर, क्योंकि उसकी पेनिट्रेशन पावर मैंने दिखानी थी कि सबसे ज़्यादा है। तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट है इसका आपके पास, ठीक है। द स्ट्रेंथ ऑफ, यहाँ लिख दिया है मैंने, the strength of radiation to penetrate a certain material is called penetrating power. Penetrating power क्या है कि ये एक ताकत है किसी भी रेडिएशन की कि वो पेनिट्रेट कर जाए किसी खास मटेरियल में से, उसको क्या कहा जाता है, पेनिट्रेशन पावर कहा जाता है, ठीक है। तो यहां पर ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। तो मैं क्वेश्चन आंसर्स करा देता हूं आपको। Which force is responsible for binding protons protons in the nucleus? कौन सी फोर्स वो जो है वो रिस्पॉन्सिबल है कि जिसने प्रोटॉन्स को बांध के रखा हुआ है न्यूक्लियस में। The nuclear force is the force between proton and neutron subatomic particles that are collectively called nucleons, which is responsible for binding proton and neutron in the atomic nucleus. तो यहाँ पे आ, मैंने जो है वो कलेक्टिवली जवाब दे दिया है। यहाँ सिर्फ प्रोटॉन का पूछा गया था, लेकिन मैंने न्यूट्रॉन को भी मिला के जवाब दिया क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बाइंड हुए हुए होते हैं आपस में, ठीक है।
What is the nature of alpha radiation? Alpha radiation की क्या नेचर है? तो alpha rays are positively charge particle, alpha particle is highly active and energetic heliums. ठीक है, जो मैंने बताया वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है आपके पास, लेकिन इसका जवाब मैं प्रॉपर दे रहा हूँ ताकि आपको आसान रहे। Define the penetrating power. Penetrating power की जो पूरी डेफिनेशन है वो ये रही आपके पास। द स्ट्रेंथ ऑफ, डिफाइन का है तो सिर्फ डेफिनेशन देनी है। The strength of radiation to penetrate a certain material is called penetrating power. ठीक है, आई होप अच्छा समझ में आ गया होगा। बहुत डिटेल में जाकर कॉन्सेप्ट से मैंने ये चीज़ें आपके सामने रिप्रेजेंट की हैं। मैंने बताया कि ना कि इस लेक्चर को देने से पहले मैंने खुद दो तीन घंटे प्रिपेयर किया है अपने आप को कि क्या चीज़ लिखनी है, कैसे आपको इसको समझाना है। तो अगर कुछ ना समझ में आओ तो पूछ लीजिएगा, मैं इंशाल्लाह गाइड ज़रूर करूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अपनी कीमती दुआ में ज़रूर याद रखें।